So, hey guys, hello and welcome to our YouTube channel, Artibrens. So guys, आज की बड़ी में लोग जानने वाले हैं कि जो CITS का जो आप लोग का जो इंट्रेंस होने वाला है, जो कि इस यर के लिए, लाट मिंज कि अप्लिकेशन फॉर्म जो 2022 का कब से आने वाला है? ठीक है, बहुत सारे बच्चों के मन में सवाल आ रहे थे, क्योंकि देखिए, आप लोग को ये बात तो पता है, कि अगर आपको CITS करना है, तो उसके लिए आपको इंट्रेंस देना पड़ेगा, कोई भी ना कोई CITS कॉलेज में आपको एडमिसन लेके पढ़ाई करना पड़ेगा, ठीक है, चाहे तो आप प्राइबेट से कर सकते हैं, जो कि ITOTS होते हैं, और गौर्रमेंट से करने के लिए, जो कि CITS होता है, आप लोग को प्रभाइट कर देता हूँ, तो यहाँ पे जैसा कि आप लोग को पता होगा, कि यहाँ पे जो CITS के जो फॉर्म्स जो आने वाले हैं, ठीक है, तो सबसे पहले यह हमने जानने कि CITS कोर्स किन के लिए है, और जो है, क्यों करना चाहिए CITS, तो अगर आप ल को अपलाई कर सकते हैं, अने था आप अपलाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है, तो यह समस्या है, इसके लिए अभी क्या हुआ कि CITS का और भी जादा क्रेस बढ़ गया है, तो CITS actually होता क्या है, जैसे कि आप लोग को पता होगा, प्राइमरी स्कूल हो गया, या सेकेंडरी स्क अपने के लिए बियर्ड कंपलसरी होता है, या डियलर्ड कंपलसरी होता है, जो कि टीचर ट्रेनिंग होता है, उसी तरह से ITI के कालेज में पढ़ाने के लिए आपको यह इंट्रेंस वगर जो है, देना पड़ता है, तो यह हो गया CITS, तो CITS का जो है, जो है फॉर्म बट बेसिकली पहले फॉर्म निकलता है उसके बाद फिर इंट्रेंस होता है तो फॉर्म जो निकलता है देखिए इस बार का मैं आपको बता रहा हूँ जो 2021 जो था जो कि हम लोगा सेशन है इसमें क्या हुआ है कि बहुत ज्यादा सेशन डिले हुआ बहुत ज्यादा लेट तो चीजे जो है बहुत दिसंबर तक चले गई थी और इंट्रेंस भी जो है लेट से हुआ था एक्जाम ने संस फॉर्म हलांकि जो है जुलाई अगस्ता फॉर्म आये थे बट इस बार जो सीन है क्योंकि जो 2021 सेशन है उनका जो है जो आपका जुलाई एंड आफ तक में ख दो लेते हैं दस तारिख तक पंदर तारिख तक आप लोगों को देखने को मिल सकता है ठीक है कि माई यून फे जून के फ tag यहां कि किस तरख होता है ह ''्गाभ को नंबर के होते हैade है'' जहां कि आको 75 questions जो होते है वो आपके particularly trade 對 थे श्यक्तिक्र सेलै प्हिंटर है क्यां प कुछ वीडियो चैनल पर मिलेंगे और आने वाले टाइब में आप लोग को अप्डेट्स और मिलता जागा कहां से पढ़ें क्या पढ़ें ठीक है उसके लिए आपने निश्चिंत रही है चैनल को सब्सक्राइब कर ले जागा ताकि आपको सारी अप्डेट्स मिलते रहे रह कर ले दी कटफ का तो देखेगा इस कटफ के लिए मैं आप लोग को बता जाता हूं इस बार का जो सीन था क्योंकि 18 बीस सेशन जो था आईट्याई का वो भी इस बार जो है CITS का जो है appearing candidates के रूप में नहीं भर पाये थे क्योंकि उनको reject कर दिया गया था नीमी ने क्या किया था उन सभी को जो है reject कर दिया था ठीक है रही बात कि अगर मैं बताऊं आप लोग को 19-21 सेशन तो वो लोग भी eligible नहीं हो सगे थे क्योंकि उनका हाल फिलाल में भी recent days में जो है उनका result आया है ठीक है तो अभी दो सेशन के बच्चे को भी भीड़ लगने वाली है CITS में और CITS compulsory हो गया है इस बज़े से क्या होने वाला है कि CITS के लिए इस बार जो cut-up अच्छा खासा जाएगा मैं आपको month of ये end of March में आपको बता रहा हूँ ये चीज इसलि 40, 60, 60 अबब आप लोग एम करके चलिए तभी आपको NHTI जो की आपका जो की government organization है जो आहां से आप CITS कर सकते हैं उसमें आपका admission हो पाएगा क्योंकि जब बच्चे जो है CITS, NHTI से ही करना चाहते हैं, government organization करना चाहते हैं क्योंकि यहाँ पर क्या होता है कि आपको अच्छा क खाना छोड़ दिया जाए तो बाकी चीजे आप लोगो की लगभग 4,000-4,500 तक में हो जाता है इस लड़के प्रेफर जाता करते हैं और पढ़ाई अस्तर भी अच्छा है और यहाँ पर सिखाया भी बहुत अच्छा से जाता है ITOTS जो आपको private ITI का जो हाल है वही private मतलब क ITS that is ITOTS का हाल है इसलिए cut up की मैंने बात आप लोगो बता दी CITS जो है किनको करना है और क्यों करना चाहिए और compulsory कितना है वो चीज़े मैंने आपको बता दिया है बिना entrance के कोई उपाय नहीं ले सकते है भले NSTI चाहें ITOTS में seat खाली रह जाएगी लेकिन admission नहीं होगा आ और जो है इसमें लगभग मतलब सारे topics मेंने cover कर दिये हैं अगर आप लोगा कुछ doubts रहता है तो आप लोग comments में मुझसे बेजी जीज़क पूछ सकते हैं बड़ आप चैनल बड़ो ज़रू subscribe किजएगा किनकि आप सारी updates आप लोगो time time मिलती रहती है और जो interest जो होगा जो है बीस दिन पचीस दिन का मौका मिलता है time मिलता है तो मई के last में आप लोग तयार हो जाईए और पढ़ाई में तो भाई अभी सलग चाहिए तो इसी उम्मित के साथ कि आपको जानकारी जो है समझ में आया होगा पसंद भी आया होगा तो मिलते हैं अगली जानकारी मे तब तक के लिए आप लोग का बहुत बहुत सुक्रिया बहुत बहुत धन्यवाद